और बहुत बढ़िया है वजीरगंज में ये गांव है इनका, बड़ा प्यारा और काफी सारा यहाँ पे गोबर गोईठा देखने को मिल रहा है। एकदम ग्रामीण इलाका है, प्योर देहात जिसको बोलते हैं।
नहीं जाते हैं गांव में ट्रीटमेंट के लिए तो पैसा हम लेते हैं।
सलाह देते तो पैसा लेते हैं।
हाँ सलाह सर, हम सर को पैसा दिए तो हम क्यों सर फ्री में करें?
<laughs> अच्छा तो भाई बढ़िया है सर, ये भी।
अच्छा अच्छा बात है।
ये
ग्यारह के काम स्टार्ट करने के बाद मेरे पास पैंतीस हुआ टोटल, जिसमें से हम सात बेच चुके हैं।
पैंतीस कितने दिनों में कर लिया?
सर मेरा सजेशन रहेगा कि bakri palan में जो भी आना चाहता है सबसे पहला प्रथम काम ट्रेनिंग करके ही करे।
हम्म। जी।
बिना ट्रेनिंग के bakri palan होगा नहीं।
हम्म।
ट्रेनिंग कर ले और आके अपना मेहनत करे, अपना मेहनत करेगा तो जरूरी है कि फलीभूत होगा।
जी जी।
अब मेहनत नहीं करेगा फुटांगी इसमें नहीं चलेगा सर।
अपनी गांव की माटी पर अपने दम पर bakri palan करने वालों की एक कहानी के साथ फिर से आप सभी का स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं dhandha paani vlog. बिहार के एक बहुत ही खूबसूरत गांव में हूं, जिला है gaya, और gaya में हमारे साथ एक युवा हैं जिनका परिचय अभी हम आपको कराने वाले हैं। सर नमस्कार, क्या नाम हुआ दर्शकों को बताएं?
नमस्कार सर। Bikesh kumar.
मुकेश जी, Bikesh kumar.
Bikesh kumar. जी सर।
आ, Bikesh kumar जी का देखिए ये फार्म है, बड़ा ही प्यारा फार्म है, आ, खूबसूरत सा फार्म है, जहां अंदर अभी बकरियां जो हैं काफी दिनों के बाद धूप के दर्शन हुए हैं तो वो भी आराम फरमा रही हैं। आ, विकेश जी से एक सवाल आ, मैं पूछूंगा कि विकेश जी, आ, ये आपका घर हुआ और यहाँ पे काफी सारे गाय भैंस भी पहले से हैं, तो कैसे bakri palan का विचार कब आया, कैसे आया, कैसे इस स्टोरी की शुरुआत हुई?
हाँ। हाँ सर। सर bakri palan का तो सर आया यूट्यूब से, आ यूट्यूब से सर देख करके हम bakri palan में फिर सर आ गए हैं।
हम्म। अच्छा, यूट्यूब पर देखा, उसके बाद क्योंकि आपके पास ऑलरेडी बहुत सारे यहाँ पे देख रहे हैं कि भैंस है, गाय है, तो डेयरी फार्म में क्यों ना खोल लिया पूरे ब, एक बड़ा सा कि bakri palan में भी उतर गए?
हाँ सर। हाँ। नहीं सर, पहले ही से मेरा माइंड में चल रहा था कि हम bakri palan करें और बस bakri palan मेरा मन में था, इसीलिए कर लिए।
हम्म। जी। और दोस्तों बता दूं कि विकेश जी ने सुधीर सर से ट्रेनिंग लिया है और इन्होंने सुधीर सर को एक साल तक आपने आने नहीं दिया।
नहीं सर, नहीं आने दिए ना उनसे बात किए, न सुधीर सर को आने दिए ना उनसे बात हो की है।
वहां दर्शकों को बताइए सर जी। जी, ये वजह क्या थी जरा बता दें।
सर सर वो पढ़ के आए, अपना काम में लगे हैं सर।
अच्छा,
जब हम उनको सर को हम बोले थे कि सर हम कामयाब होंगे तभी आपसे बात करेंगे, उसके बाद ही सर हम कुछ करेंगे।
मतलब ट्रेनिंग लिया, उसके बाद एक चैलेंज दिया कि कामयाब हो के दिखाएंगे और तब आपको बुलाएंगे, और आखिर वो दिन आ गया।
हाँ सर।
सुधीर सर हमारे साथ हैं और देखिए उनसे पूछेंगे। सर पहले तो स्वागत है
आपका भी स्वागत मेरे स्टूडेंट के फार्म पर और सभी दर्शकों लोगों को हैप्पी न्यू ईयर।
जी। कैसा सर फील हो रहा है आज अपने स्टूडेंट का फार्म देख के?
देखिए आज यहाँ पर आए हैं तो गर्व भी महसूस हो रहा है और थोड़ा गुस्सा मिश्रित गर्व है।
हम्म।
गर्व इस बात का है क्योंकि हमारे यहाँ तो काफ़ी लोग ट्रेनिंग लेते रहते हैं तो लगभग इनको हम भूल चुके थे।
अच्छा अच्छा। जी।
अचानक एक दिन ये फ़ोन किए कि सर पहचाने, अपना नाम बताया तो याद नहीं यार।
हम्म।
फिर बोले कि सर याद है आपको, ट्रेनिंग के बाद आपको हम बोले थे कि आपको तो वहीं अपने फार्म में बुलाएंगे जब हम सफल हो जाएंगे।
हम्म।
तो सर आज हम सफल हैं, कुछ बकरी बेचे भी हैं और जो टिप्स आप हमको बताए थे वो टिप्स हम अपने गांव वालों के चाहे अगल बगल गांव में बताते हैं, उनकी भी बकरियां ठीक होती हैं, उनसे भी मैं कुछ शुल्क लेता हूं और उससे भी कमाता हूं।
अच्छा। हाँ। हम्म। सही?
जी सर।
ऐसा होता है?
हाँ सर, ऐसा होता है।
तो ये ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात बात है कि हमारा स्टूडेंट हमसे टिप्स लिया और अपने भी सफल है और कमा भी रहा है, तो, तो हमारे लिए गर्व की बात है।
हाँ हाँ।
और ये बीच में एक भी दिन फ़ोन नहीं किया, डायरेक्ट जब सफल हुआ तब फ़ोन किया। सिर्फ थोड़ा सा इस बात की नाराज़गी है कि इनका ब्रीडर एकदम बगुआ है, जबकि हम ट्रेनिंग में सब बताते नहीं हैं और कोई चीज़ दिक्कत नहीं है।
वाह क्या बात है। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। <laughs> हाँ। एक्चुअली बकरियां जब खरीदने गए होंगे तो ये सर अपने मन से खरीदे हैं, उठाए हम्म।
अपन अपना मन से खरीद लिए होंगे तो कहीं ना कहीं मिस्टेक की, हालांकि स्वीकार कर रहे हैं।
मिस्टेक किए। अच्छा अच्छा।
वो अलग बात है कि इनको घाटा नहीं समझ में आया क्योंकि इनकी बकरी चराई पर थी, तो चराई पर थी, फिर आज बकरी दुबली देख रहे हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो ये चीज याद रखिएगा व्यूअर लोग, चराई वाली बकरी को जब अचानक आप स्टॉल फीड पर लाइएगा तो समस्या आना शुरू हो जाता है, या तो बकरी खाना कम कर देगी या खाई भी नहीं करेगी।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो वही समस्या इनके यहाँ भी आ रहा होगा, हरा चारा का भी अभाव है, तो इसलिए इनकी बकरी दुबली हो गई है।
ओहो। अरे।
और इसलिए जब भी bakri palan कीजिए, चरा कर ही रखिए, ठीक है, जिसे चरा कर रख रहे थे, सेमी स्टॉल फीड का पालन कीजिए।
हम्म।
हाँ, डेली कुछ ना कुछ खिलाइए, फिर उसको आप ले जाइए चराने, ताकि कभी मौसम खराब रहे, जैसे ठंड में चराने नहीं ले जा रहे हैं, तो बकरी आपके घर पर भी आसानी से खा ले और उसके हेल्थ पर जो बुरा असर पड़ने वाला है वो लगभग न के बराबर रहे।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो इस तरह से bakri palan किया जाए तो अच्छा रहा जाए।
ओहो।
ये इनसे मिस्टेक हुआ है,
चलो। आ, क्या विकेश जी, आज तो आपके गुरुजी ही आपके समक्ष हैं, इनकी बातें कुछ समझ में आ रही हैं?
हाँ सर, गलती हुई है, ब्रीडर में हमसे गलती हुई है।
गलती हुई है आपसे? अच्छा अच्छा अच्छा, ये खोलिए देखिए, इसी में भी सारी बकरियां रखते हैं आप?
हाँ सर, दिन में इसमें रखते हैं सर और रात के लिए सर हम पीछे बनाए हुए हैं।
अच्छा आइए जी। जी। तो अभी जो सुधीर सर ने आपकी बकरियां जो देखी हैं, थोड़े से डिसअपॉइंट हुए हैं और इसलिए ए, उन्होंने ऐसी बात बोली। ए, ब्रीडर है कहाँ आपका?
ब्रीडर सर आइए।
अच्छा अच्छा, उस उस पार है। अच्छा चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, पहले बकरियां देख लेते हैं। सर अब बकरियां तो मुझे भी आ, बहुत थोड़ी सी इनकी उतनी ग्रोथ में नजर नहीं आ रही हैं।
नहीं तो वही दुबली हो गई है क्योंकि ब्रेड बच्चा वैसा है, लेकिन बकरी दुबली इसलिए हो गई है ना, ये हमेशा चराई पर रखते थे, जब मौसम खराब हुआ ठंड में, भले ही आज धुपा उग गया है, लेकिन आज जब हम लोग पटना से चले थे कितना मौसम खराब था, तो ये, ये बिल्कुल ठंड में बिल्कुल अचानक स्टॉल फिर पकड़ दिया और कोई विशेष दिक्कत नहीं है।
जी, ब्रीडर का ही कारण है। हाँ। हम्म, हम्म। हाँ। ट्रेनिंग लेने के बाद विकेश जी, आ, कैसे शुरुआत हुआ, जरा उधर आप मुड़ जाएं। आ, कैसे, कहाँ से बकरियां लाए, कितनी बकरियां लाए?
सर हम बकरी लाए मार्केट से तीन हज़ार, पच्चीस सौ, पैंतीस सौ, इसी का लमसम सारा सब बकरी हम सर किने हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, कितना मतलब एक बार में लाए हैं?
एक सर हम एक का करके हाँ एक का करके लाए, ग्यारह बकरी मेरे पास हुआ।
एक एक करके लाए। ग्यारह बकरी।
ग्यारह बकरी से हमने काम स्टार्ट किया।
अच्छा, कितना बकरी है अभी?
ग्यारह के काम स्टार्ट करने के बाद मेरे पास पैंतीस हुआ टोटल, जिसमें से हम सात बेच चुके हैं।
पैंतीस कितने दिनों में कर लिया?
साल भर अभी नहीं हुआ सर, ग्यारह महीना हुआ है।
अच्छा, ग्यारह महीने में पैंतीस कर लिया।
हाँ सर।
अच्छा, यही है कि थोड़ी बकरियाँ आपकी ब्रीडर आपका बउआ जैसा है और थोड़ी सी बड़ी और रहती तो मजा आ जाता है ना।
हाँ ब्रीड सर ब्रीडर बिना सर हम मार खा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ब्रीडर बिना ही मेरा जो भी बच्चा दिखने में लग रहा है ना बउआ ये सब वो सब ब्रीडर का प्रॉब्लम से हो रहा है सर।
हम्म हम्म। अब जी इनको सर सजेशन दीजिए कौन सा ब्रीडर इनको रखना चाहिए इस हालात में।
देखिए ब्रीडर तो चूँकि जिस टाइप की बकरी है तो इनके लिए बरबरी का ही अच्छा रहेगा, क्योंकि ब्लैक बंगाल भी इनके पास अच्छा, अच्छा वाला नहीं है, तो बरबरी का रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हम्म। बर्बरी का ब्रीडर। जी हाँ। जी।
नहीं तो फिर बकरी यदि चेंज करते हैं तो जैसा हाइट रहेगा, जैसा क्वालिटी रहेगा दुधारू, उसके अनुसार फिर देखा जाएगा, ठीक ना।
हम्म। हाँ तो आइए जरा ब्रीडर भी देख ही लेते हैं, जरा गेट खोलेंगे तो भाई आ, ये जो चीज़ें हैं जो भी बकरी पालन में नए हमारे भाई उतर रहे हैं उनके लिए एक सीख है कि ये गलती आप भी ना करें। और ब्रीडर का भी चुनाव ऐसा नहीं है, ब्रीडर का भी चुनाव सही ढंग से होना चाहिए। केवल बकरियां ही खरीद लेना आपकी जीत नहीं होती है। अब देखिए वाकई <laughs> ये तो सर ब्रीडर क्या ही बकरी ही लग रही है, हैं? तो बहुत कहाँ से ले लिए थे ये?
हाँ सर इसको सर मार्केट से किन के लाए हैं पाँच हज़ार रुपया में, फिलहाल काम चलाने के लिए सर अभी रखे हैं।
ओहो ओहो, चेंज कीजिए सर।
बस ठंडा खत्म होगा सर ब्रीडर हम चेंज करेंगे।
हम्म हम्म
मेरा पहला काम बाड़ा का जो रुका हुआ है ग्रोथिंग ब्रीडर के वजह से रुका हुआ है, इसलिए सर सबसे पहला मेरा काम है फरवरी आते ही हम ब्रीडर चेंज करेंगे।
हम्म, अच्छा। अच्छा।
एक समस्या और आता है, जो बक, bakri palan चराई पर करते हैं वो बिल्कुल निश्चिंत रहते हैं, घास के प्रति ध्यान नहीं देते हैं कि चराने जा रहे हैं तो घास तो मिल ही रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
फिर मौसम खराब की वजह से अचानक जब स्टॉल फीड पर पालन करते हैं तो अचानक उनके यहाँ घास की भी समस्या आ जाता है, तो ये समस्या इनके यहाँ भी आ रहा है। इसलिए अक्सर हम लोग चर्चा भी करते हैं या लोगों को बताते भी हैं कि bakri palan कीजिए, चराग भी रखते हैं फिर भी इमरजेंसी के लिए कुछ ना कुछ ना कुछ घास जरूर लगाइए।
जी।
सीजनल घास नहीं, बहुवर्षीय घास लगाइए, हरा चारा।
हाँ सही बात है, हरा चारा जी। कुछ ऐसा नहीं कि उपाय किए हैं?
सर उपाय किए हैं, मक्खन ग्रास और ये बरसीम लगाए हैं, मगर सर हुआ भी नहीं, अभी छोटा है।
हम्म। हम्म हम्म।
इसके लिए सर देखा देखा जाए, आइए सर, पीपल का पत्ता और इसका गुलर का बरगद का हम अपना टाइम टाइम हाँ काट काट के खिला रहे हैं अभी, और रख लें बिल्कुल स्टॉल फीट पे।
हम्म हम्म अच्छा इधर। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। लाते हैं। अच्छा अच्छा। हम्म।
और सर दे रहे हैं चारा में मसूर का कट्टू और इसका चना का कट्टू, और उसके बाद दाना मिश्रण और मिनरल मिक्सचर, हिमालय बतीसा जो भी है, हाँ नमक सब अपना मिला के दे रहे हैं सर।
हम्म। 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 हम्म मिला के दे रहे हैं। सही बात है। मतलब लेकिन इनकी कहानी वही हो रही है सर, जैसे कि गमले में बरगद का पेड़ लगा दें, अब कितना भी खिला ले पिला ले, जो जड़ है आपकी वही कमजोर है।
देखिए इनके पास
और थोड़ा सा जब ये प्रोडक्शन अगर ठीक है, प्रोडक्शन तो मेरे ख्याल से ठीक ठाक है, लेकिन ग्रोथ ही नहीं है।
फिर भी चराई पर रखें, इसलिए फायदा में है, इनको नुकसान नहीं उठाना पड़ा, नॉलेज भी है, जो भी समस्या आ रहा है अपने से हैंडल कर ले रहे हैं, तो ये अच्छी बात है।
हम्म। जी। जी ये तो बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी।
लेकिन थोड़ा सा यदि और सुधार कर लें तो इनका लाभ काफ़ी हद तक काफ़ी ऊंचा तक जाएगा।
अच्छा सर, ये सर ये बताएं, सर ने ट्रेनिंग दी है आपको, बहुत सारा चीज सिखाया भी।
हाँ
जाते हैं गांव वाले में पैसे देते हैं ना कि फ्री में सब दिखवाते हैं?
नहीं, जाते हैं गांव में ट्रीटमेंट के लिए तो पैसा हम लेते हैं।
सलाह देते हैं तो पैसा लेते हैं।
हाँ सलाह सर, हम सर को पैसा दिए तो हम क्यों सर फ्री में करें?
<laughs> अच्छा, तो भाई बढ़िया है सर, ये भी ये फार्मर्स के लिए तो बड़ी बढ़िया है कि भाई साथ साथ में मतलब एक सलाह से भी पैसे, कंसल्टेंसी के रूप में भी आप पैसे लेते हैं।
अच्छा अच्छा बात है। नहीं तो यही यही नहीं हमारे
हाँ सर,
अच्छा, मान लीजिए जैसे सर्दी खांसी बुखार है तो यहाँ गांव में क्या दे देते हैं चेकअप करने के लिए?
अच्छा ठीक है
अगर
जो भी सर किसान जो भी दे दे, डेढ़ सौ डेढ़ सौ हम काम चला लेते हैं
जो जो आप टिप्स दिए हैं वो दे देता है।
अच्छा, ले लेते हैं।
फिलहाल में।
अरे भाई तो कुछ भी है तो आ रहा है सर ना।
हाँ
हमारे बहुत सारे स्टूडेंट इस तरह का काम कर रहे हैं और अच्छा कमा रहे हैं।
जी, ये भी मतलब साइड से अगर कुछ पैसे आ रहे हैं आपके पास तो ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम उसमें कुछ तो एक्स्ट्रा आप बकरियों के लिए कर पाएंगे।
चलिए बहुत अच्छी बात है।
हाँ सर, कम से कम दाना उना का खर्चा जो भी है थोड़ा बहुत निकल जाता है।
जी, बहुत बढ़िया। जी, चलिए तो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये बकरियों को रखते कहाँ है, ऐसे ही छोड़ देते हैं यहाँ इनके लिए?
नहीं सर, बकरी रखने के लिए सर पीछे बनाए हुए हैं।
जी, अच्छा, पीछे बनाए हुए हैं इधर।
ये दिन के है सर, रात के लिए चलिए दिखाते हैं।
अच्छा, तो चलिए दिखाइए जरा। और बहुत बढ़िया है, वजीरगंज में ये गांव है इनका, बड़ा प्यारा। और काफी सारा यहाँ पे गोबर गोईठा देखने को मिल रहा है, एकदम ग्रामीण इलाका है, प्योर देहात जिसको बोलते हैं। तो विकेश जी, आप आ, मतलब फैमिली में शादी मैरिड हैं?
हाँ सर, मैरिड हैं हम सर, मेरा बाल बच्चा भी तीन गो है।
जी। अच्छा, तीन तो बाल बच्चा भी, तो दूध भी बेचते होंगे ना, काफी गाय भैंस है?
हाँ सर। सर नहीं सर, हम बताएं ना आपको कि हमको शौक था कि हम बक, बकरी ही करें।
अच्छा, आप बकरी पे ही फोकस किए।
हाँ फोकस था मेरा शुरू सर कि बकरी ही में करें।
नहीं, ग्रोथ बस ध्यान देनी है, प्रोडक्शन आपकी देखिए 11 महीने में सर ने 35 बकरियों तक ले गई, यहाँ तक तो बहुत सही है। और बस वही है जो सुधीर सर ने बताया है। अब जो है बकरियों को खरीदे ध्यान से, और थोड़ा साइज बड़ा रहेगा तो कुछ आमदनी भी अच्छा आएगा। यही वाला आप लेकिन दिखा देते हैं।
हाँ सर,
देखिए दोस्तों, इसी में जो है ये रखते हैं और एकदम प्योर मतलब देहात वाली जो मड़ई बोलते हैं, इसमें क्या खर्च लगा होगा, सिंपल बांस के ऊपर बस पुआल डाल के और इन्होंने घेर दिया है और इसी तरह से इन्होंने बनाया है। देखिए वाह वाह, यहाँ बल्ब वगैरह भी इन्होंने जला रखे हैं। कितने वाट की बल्ब है सर ये?
सौ वाट का बल्ब है सर,
हाँ, एक दो तीन चार पाँच छः दस बल्ब है।
दस लगा हुआ है सर। हाँ सर।
और चलिए अच्छा है, अंदर जब हम आए हैं तो थोड़ा सा वार्म लग रहा है। यही चाहिए कि फार्म में जैसे ही आप घुसे तो यानी कि वो ये हीट जो है ये अपना काम कर रही है। और कितने बजे बकरियों को अंदर कर देते हैं?
सर हम छः बजे के पहले, अभी तो ठंडा का समय है तो पाँच बजे तक कर देते हैं सर।
अच्छा अच्छा, ये कितने बाई कितने की है?
ये सर है अठारह बाई बारह।
अठारह बाई बारह।
हाँ सर।
अरे वाह, चलिए बहुत बढ़िया। तो गांव देहात में आप इस तरह का जो है शेड बना करके भी bakri palan शुरुआत कर सकते हैं। विकेश जी, आ, हमारे युवाओं को क्या मैसेज दे रहे हैं, क्योंकि सर के पास ना अब तो मतलब क्या बताऊं, देश के हर राज्य से कोने-कोने से यंग जो है, यंगस्टर्स जो हैं वो आते हैं। उन लोगों के लिए आपका क्या सलाह रहेगा? क्योंकि वो भी कल के डेट में कहीं से ना कहीं से ट्रेनिंग लेके जाएंगे, बकरी पालन शुरू करेंगे, तो अपना जो आपका एक साल का अनुभव रहा है उस आधार पे आपका क्या सजेशन रहेगा हमारे युवाओं को?
सर मेरा सजेशन रहेगा कि बकरी पालन में जो भी आना चाहता है सबसे पहला प्रथम काम ट्रेनिंग करके ही करे।
हम्म। जी।
बिना ट्रेनिंग के बकरी पालन होगा नहीं।
हम्म।
ट्रेनिंग कर ले और आके अपना मेहनत करे, अपना मेहनत करेगा तो जरूरी है कि फलीभूत होगा।
जी जी।
अब मेहनत नहीं करेगा, फुटांगी इसमें नहीं चलेगा सर, फुटांगी वाला ही काम नहीं है, नहीं फुटानी वाला काम नहीं है सर, इसमें मेहनत करेगा जरूर बढ़ेगा।
चलिए, फुटानी वाला नहीं है। जी। बढ़ेगा।
हाँ सर।
चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद विकेश जी। और सर के साथ अभी और इनके जो <laughs> पिछले बैच वाले जो कुछ और शिष्य हैं उनसे भी मिलने की कोशिश करते हैं। और बहुत अच्छा लगता है कि जब इस तरह कोई प्रशिक्षण लेकर के और किसी काम को स्टार्ट करे और लाइव उनको वॉच करना, वो क्या कर रहे हैं, कैसे बढ़ रहे हैं, उनको रीड करना, फॉलो करना। और सर से पूछते हैं, सर आपको अपने इनका ग्रोथ कैसा लगा अभी जो एक साल का है?
देखिए, मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छा चीज़ है और इनको रिजल्ट भी मिल रहा है।
हम्म।
थोड़ा सा कमी जो है स्वीकार भी रहे हैं, इनको हम दूर करने जा रहे हैं।
जी।
और जो टिप्स हम इनको दिए, सबसे बड़ा खुशी की बात है कि सब टिप्स इनको याद है। फ़ोन पर भी इधर कल परसों बात किए, दाना मिश्रण वाला सब उनको याद था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
और मेरा टिप्स इनको याद है तभी तो गांव में भी कमा ले रहे हैं एक्स्ट्रा, गांव गांव घूम घूम कर।
जी जी, सही बात। ये तो एक प्लस पॉइंट है।
तो तो हमारा जो भी स्टूडेंट टिप्स आजमाए और उससे भी कमाए तो हमको तो खुशी होगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और सही बात है कि ब्रीडर की जो है तलाश हम लोग भी कोशिश करेंगे एक अच्छा ब्रीडर दिलवाने का आपको।
हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर।
<laughs> चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसी तरह से बकरी पालन की अन्य जानकारियां जो है समय समय पे चैनल पे आती रहती हैं। जो भाई हमारे नए हैं चैनल को आज सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर किसी नए फार्म पे किसी नई बकरी, बकरी पालन स्टोरी के साथ आप सभी से मुखातिब होंगे बहुत जल्द। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।